तो गाइज ये है एक ज़ॉम्बी वर्ल्ड, यानी कि हमें इस वर्ल्ड में सिर्फ ज़ॉम्बीज मिलेंगे और ये ज़ॉम्बीज बिल्कुल भी नॉर्मल वाले ज़ॉम्बीज जैसे नहीं होने वाले हैं। इस वर्ल्ड में जो भी ज़ॉम्बीज होने वाले हैं उनके पास अलग अलग एबिलिटी होने वाली है। जैसे कि कुछ ज़ॉम्बीज के पास माइनिंग की एबिलिटी होने वाली है, कोई ज़ॉम्बी बिल्ड कर सकता है तो कोई ज़ॉम्बी तुम्हें दूर से कुछ फेंक के भी मार सकता है, और कुछ कुछ ज़ॉम्बी तो तुम्हें ऐसे इफेक्ट दे देंगे जिनसे तुम्हारा बच पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो जाएगा। और इतना ही नहीं, इसमें और भी इतने तरह के ज़ॉम्बीज होने वाले हैं जिनको मैं बताने बैठूंगा तो इंट्रो में वीडियो खत्म हो जाएगी। तो इतना तो मान ही लो ज़ॉम्बीज की कमी नहीं है इस वर्ल्ड में, वो भी बहुत ज्यादा डैमेज देते हैं सारे के सारे ज़ॉम्बीज। तो ज़ॉम्बीज, यहाँ के सारे एनिमल्स भी सारे ज़ॉम्बीज बन चुके हैं, यानी कि जितने भी तुम एनिमल्स पे देखेंगे वो सारे के सारे एनिमल के रूप में ज़ॉम्बीज हैं, जो कि तुम्हें बहुत ही ज्यादा डैमेज भी दे सकते हैं और मार भी सकते हैं। तो क्या ऐसे ज़ॉम्बी से भरे हुए वर्ल्ड में मैं सर्वाइव कर पाऊंगा? बता पाना तो थोड़ा मुश्किल है, लेकिन वीडियो देख के तुम्हें जरूर समझ आ जाएगा। तो देखते हैं आगे क्या होता है। और हाँ गाइस यार, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर चैनल पे तुम नए हो तो यार प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि ज्यादातर लोग सिर्फ वीडियो देख देख के मजे लेते जा रहे हैं। सब्सक्राइब वाले बटन को यार तुम कुछ कहते ही नहीं हो, तो कर दो यार उसको जल्दी से, उसको लाल से ग्रे बना दो फटाफट।
okay.
बना दिया हो तो यार वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं। अब वैसे मैं स्पॉन तो सही सी जगह पे हुआ, वैसे मुझे लग तो रहा आसपास काफ़ी कोई अब विलेज है ना। और ये एक सेकंड, ये ज़ॉम्बीफाइड, ये ज़ॉम्बी हॉर्स, अच्छा ज़ॉम्बी हॉर्स है ये, पता नहीं भाई नॉर्मली तो स्पॉन होने, और ये काव मेरे पास आ रही है पक्का। इसके इरादे मुझे कुछ नेक नहीं लग रहे हैं। मैं समझ गया भाई ये भी ज़ॉम्बी है भाई, जैसे कि मैंने तुम्हें पहले बताया भाई यहाँ पे सारे जानवर ज़ॉम्बी है भाई। काव के रूप में ज़ॉम्बी निकला है। सबसे पहले थोड़ी बहुत वुड जमा कर लेते हैं, इनका कोई भरोसा नहीं। देखो देखो इस सीप को देखो भाई, सबसे पहले आके दूर रहे भाई मेरे से। क्या है, ज़ॉम्बी सीप है भाई, दूर रहे पहले तू। तो यार इनका कोई भरोसा नहीं कब आके मेरे को ये मार जाए। फटाफट से मैं यहाँ से वुड जमा करता हूँ पहले। देखो लकड़ियाँ जमा करी नहीं और इनको पहले मार खानी है, मना कर रहा हूँ दूर रहे भाई मेरे से। ये भाई बहुत ज़्यादा डैमेज देंगे, जितना मतलब नॉर्मल ज़ॉम्बी जो डैमेज देता है ना उससे भी ज़्यादा डैमेज देंगे, तो मुझे इनसे संभल के रहना पड़ेगा भाई। और ये मैं बिल्कुल नहीं चाहता मेरा पहले दिन ही कचुमड़ बन जाए, तो एकदम सेफली खेलेंगे, कोई रिस्क नहीं लेना। सामने चलो यहाँ पे एक विलेज भी है, तो ये अच्छी बात है अपने लिए। सबसे पहले विलेज में चलते हैं, वहाँ से आयरन भाई साहब भी तो मिलेंगे वहाँ पे। हाँ वही आयरन गोलम। चलो ये बन गई अपनी पिकेक्स। अब फटाफट से थोड़ा बहुत स्टोन माइन कर लेते हैं। चलो ये बन गए अपने स्टोन के टूल्स। लेकिन भाई टेस्ट करने के लिए थोड़े बहुत भाई डैमेज सही में दो हार्ट ले गया, और ये हंगर का इफेक्ट भी दे गया मेरे को ये शुगर। भाई बड़ा बेशरम है यार ये तो। यानी कि अगर मैं नहीं यार ये ऐसा नहीं हो सकता, मैं जो सोच रहा हूँ पता नहीं ऐसा हुआ तो यार दिक्कत देगा फिर तो। ये वो सब चीज़ें बाद में करेंगे, पहले फटाफट से जो बची हुई हेबल है ये जमा कर लेते हैं। ये चलो हेबल तो आ गई, और थोड़ा बहुत आयरन भी मुझे यहाँ पे दिख रहा है, तो फटाफट से थोड़ा बहुत आयरन भी चुरा लेते हैं। आ, तीन ही दिए, चलो कोई बात नहीं।
टहलेंगे थोड़ा सा।
हाँ तू आजा पहले भाई, तेरी ही तो कमी थी, आजा थोड़ा सा प्रसाद ले ले भाई। इसने मेरे को, अरे यार ये इसका मतलब एनिमल्स हमें फूड भी नहीं देंगे, ये तो गलत बात है यार।
मगर क्यों?
यानी कि मुझे पूरा ब्रेड पे जीना पड़ेगा बस पूरे दिन, सुबह हो या रात या बारिश, हर टाइम मुझे ब्रेड ही खाना पड़ेगा बस। पर ठीक है चलो कोई बात नहीं। और उसके बाद मुझे यहाँ पर एक ब्लैक स्मिथ का घर भी दिखा था, जिसकी चेस्ट में से हमेशा मुझे डायमंड तो कभी मिलते नहीं है। इस बार भी डायमंड बिल्कुल भी नहीं मिले। मैंने क्या बोला मुझे भी नहीं पता, पर ठीक है चलो जो भी मिला अच्छा सामान मिला है। तो यहाँ से मुझे थोड़ा बहुत आयरन आयरन का आर्मर और थोड़े बहुत ऑब्सिडियन मिल चुके थे। और इतना तो मुझे पता चल गया था कि यहाँ के सारे जानवर ज़ॉम्बी से भी खतरनाक हैं, जो कि बहुत ही ज्यादा डैमेज देते हैं और मरने के बाद तो ये सिर्फ हमें रोटन फ्लैश ही देंगे। बहुत बुरा हो रहा है आजकल। और उसके बाद मुझे यहाँ पे थोड़ा बहुत आयरन मिला था, तो मैंने अपने लिए यहाँ पे एक आयरन की पिकेक्स बना ली और जल्दी से यहाँ से जितना भी बचा हुआ हे वेल था उनको भी जमा कर लिया। बेड पे तो जीना है आज, बेड पे तो जीना है आज, बेड पे नहीं ब्रेड पे ही तो जीना है आज।
क्या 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 क्या? अच्छा।
हाँ तू आजा जलते हुए प्राणी, सबसे पहले तू पिटेगा। ओ इस, इस सीप ने हमें फूड दिया है, ये भी देगी क्या फिर? इससे भी देना चाहिए, तू भी दे दे यार थोड़ा सा। इसने तो यार रोटन फ्लैश दिया है, उसने मुझे रॉ मटन दिया लेकिन इसने नहीं दिया। पता नहीं क्या हो रहा भाई, रैंडमली मिल गया। इससे पहले मैं जितने भी शीप और काव जिनको भी मारा ना, किसी ने मुझे कुछ नहीं दिया, पता नहीं इसने कैसे दे दिया। पर चलो जो भी है ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पे मुझे इतना तो पता चल गया था कि इनमें से कुछ जानवर हमारे ठीक ठाक भी हैं, यानी कि वो हमें एकदम ताजा ताजा मस्त मस्त खाना भी दे देंगे। देखो एक मस्त चीज बताता हूँ तुम्हें, तुमने विलेजर्स को ज़ॉम्बी से डर के भागते हुए तो देखा ही होगा, आज तुम शुगर से भी देख लो।
असंभव।
और उसके बाद मुझे यहाँ पर एक केव दिखाई दी, तो मैंने सोचा क्यों ना थोड़ा बहुत आयरन माइन कर लिया जाए। लेकिन हमारा इंतजार तो कोई और भाई साहब कर रहे थे, जो कि कुछ अलग ही थे, जो कि हमें थोड़ी बहुत हड्डी भी दे के चले गए। ज़ॉम्बीज़ तो ज़ॉम्बीज़, ये गाय भी मेरे पीछे पड़ रखी हैं, देख रहे हो। और देखते देखते यहाँ पे रात भी हो चुकी थी, तो असली मजा तो अब आएगा, अब लगेगी मेरी वाट। भाई यार मैं इन ज़ॉम्बीज़ को मारूं, इन जानवरों को मारूं, ये भी भाई देखो क्या डैमेज दे रहे हैं, इनको शर्म ही नहीं है। एक तो खाना दे दो यार थोड़ा सा, वो भी नहीं दे रहे, कभी कभार दे भी दे रहे हैं, लेकिन ये रोटन फ्लैश ज्यादा दे रहे हैं। भाई कैसे कैसे ज़ॉम्बीज हैं, इनकी स्पीड देखो भाई कुछ ज्यादा तेज है। ये कोई अलग ज़ॉम्बी है जो कि अलग डैमेज दे रहा है। इसके पास पिकेक्स थी क्या भाई? मुझे ऐसा लगा इनके पास पिकेक्स है, स्वाड है। भाई अलग ही ज़ॉम्बीज हैं यार, ये तो बहुत ज्यादा डैमेज दे रहे हैं। ये दिखने में जितने खतरनाक, भाई देखो पूरी बारात लेके आया, उनमें से एक के पास पिकेक्स भी है। और ये भाई ये वाटर ज़ॉम्बी भी बाहर घूम रहे हैं। ये भी भाई मैं गलत जगह पे आ गया लग रहा, मेरे पास शायद बेड है कि नहीं पता नहीं, मेरे पास होगा तो सही, मैं चुरा के लाया था। पहले इनसे बच लूँ पहले, फिर सोएंगे सबसे पहले यार फटाफट से, वरना रात में टिक पाना यार अपने लिए सही में बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाएगा वरना। अरे डरना क्या है, अपने पास ब्लॉक्स है ना, हाइट पे चलते हैं फिर देखते हैं कैसे मारेंगे। ओ तेरी वो देखो, वो स्टीव जैसा नहीं लग रहा। ओ तेरी भाई भाई कौन मार रहा है भाई ये उ, भाई कैसे मारा मेरे को समझ नहीं। भाई मेरे पीछे तो पूरी बारात आ रखी है भाई, भागो। मेरे हार्ट भी नहीं है यार, मेरे पास हेल्थ बहुत कम हो रखी है, मैं सो भी नहीं सकता यार। सोने बैठूंगा तो जब तक तो मेरा काम खत्म कर जाएंगे। वैसे ही हार्डकोर में हूँ मैं, डैमेज बहुत ज़्यादा दे रहे हैं। एक काम करते हैं यहाँ से थोड़ा सा अंदर चल लेते हैं, मैं माइन करके अंदर जा पाऊंगा बस यार। पीछे से मत आना, आ रही आवाज़ आ रही है मेरे को। भाई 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 ओ भाई ये क्या क्या इफेक्ट दे दिया इसने, माइनिंग फटीग, हंगर, स्लोनेस और ये भाई भाई भागना पड़ेगा भाई, अपने पास और कोई ऑप्शन नहीं है भाई। ऐसे तो लड़ना इनसे बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। पीछे देखो पूरी बारात आ रखी है इनकी यार। मैं सोना चाहता हूँ पर मैं सोऊं कैसे? अगर मैं सोने रुका तो यार काम खराब हो जाएगा। मुझे कैसे भी करके ना हाइट पे जाना चाहिए यार। भाई ये ज़ॉम्बी हर जगह ज़ॉम्बी ज़ॉम्बीज है, ना स्केलेटन है ना क्रीपर, भाई हर जगह सिर्फ ज़ॉम्बीज ने घेर लिया। मैं सिर्फ ऊपर जा सकता हूँ हाइट पे। एक काम करता हूँ, बहुत थोड़ी सी ज़्यादा ब्लॉक लगा लेता हूँ। पिछली बार मैं चार पाँच ही लगाए थे ना, तो वो पता नहीं कैसे मार पा रहे थे मेरे को। बस भाई फाइनली सेफ हूँ अब मैं। हो भाई, ओ भाई ये ग्रा भाई ग्रास ब्लॉक ये बिल्ड भी कर सकते हैं।
अरे बाबा!
सीरियसली मुझे ये नहीं पता था भाई ये बिल्ड भी कर सकते हैं। ये पहले ऊपर आ जाए, मैं फटाफट से सो जाता हूँ, पहले दिन कर लेता हूँ, दिन में तो जल के मर ही जाएंगे। पहले फटाफट से सो जाते हैं, बाकी काम सुबह देखेंगे। चलो यहाँ पे सुबह तो हो गई, अब देखो कैसे जलेंगे ये। भाई जल नहीं रही है भाई, सीरियसली इतना ज्यादा ताकतवर बना दिया इनको। और ये देखो भाई डर्ट ब्लॉक भी लगा रहा है, ये बिल्ड भी कर सकते हैं, माइन भी कर सकते हैं। भाई मैं निकल रहा हूँ भाई, मेरे से नहीं होगा भाई, इनसे लड़ पाना एकदम पॉसिबल ही नहीं है। मेरे पास एक तो आर्मर नहीं है, ऊपर से स्वाड ले रखी हो भी स्टोन की। मुझे यहाँ से निकल लेना चाहिए भाई, बाद में लड़ लेंगे इनसे भाई। इनको देखो दिन में भी कोई असर नहीं है, भागने में भलाई है और कोई ऑप्शन नहीं है अपने पास। और भागते भागते मैं यहाँ पर एक केव में पहुंचा, जहाँ से मैंने थोड़ा बहुत कोल माइन किया। और यहाँ पे थोड़ी बहुत सीढ़ियाँ बनी हुई थी, जहाँ पर मैं लालच में सीधा नीचे कूद गया, जो कि मुझे शायद नहीं कूदना चाहिए था, क्योंकि हमारे इंतजार के लिए तो कोई भाई साहब पहले आ चुके थे, जो कि सही में ही बहुत ही ज़्यादा खतरनाक थे। जो कि ये वाला ज़ॉम्बी था जो मुझे मतलब हाइट पे अगर मैं चढ़ भी जाता हूँ तो मुझे ये मार सकता है, पता नहीं थूक फेंक रहा था क्या फेंक रहा था, जिसकी वजह से मुझे यहाँ से भागना पड़ा। और ये तो मैं लकी था कि लकी था कि डायमंड मिल गए थे, पर अनलकी था कि डायमंड को माइन नहीं कर सकता था।
अरे कहना क्या चाहते हो?
बच जाऊंगा तो बाद में चुरा लेंगे, अभी सीधा आगे चलते हैं पहले। और उसके बाद मैंने यहाँ से थोड़ा बहुत कोल और आयरन माइन किया, ताकि मैं अपने लिए एक आयरन का आर्मर बना सकूं और अपने आप को थोड़ा बहुत स्ट्रॉन्ग कर सकूं। और बाहर आके एक पेड़ पे चढ़ के मैंने अपने सारे आयरन को स्मेल्ट किया, अपना थोड़ा बहुत खाना भी पकाया। और देखते देखते यहाँ पे रात भी हो गई थी, और रात का तो अंजाम मैं पहले ही देख चुका हूँ, तो चुपचाप सो ही जाते हैं। और सुबह उठ के मैंने अपने लिए आयरन का आर्मर और अपने लिए कुछ आयरन के टूल्स बनाए। और अब मैं फाइनली आयरन में तो कवर हो चुका था, लेकिन मुझे इतना तो पता था कि उन ज़ॉम्बीज के सामने ये आयरन का आर्मर भी ज़्यादा देर तक टिक नहीं पाएगा। पर अभी फिलहाल के लिए यही अच्छा है, तो देखते हैं आगे डायमंड मिले तो डायमंड का ही बनाएंगे। फिलहाल तो आगे चलते हैं। और थोड़ा सा आगे चलने के बाद ही मैं यहाँ पर एक डेजर्ट विलेज में पहुंचा, जहां से मैंने हमेशा की तरह थोड़ा बहुत खाना चुरा लिया। और इस डेजर्ट विलेज में हमेशा की तरह लूटने के लिए कुछ भी नहीं था, तो मैं चुपचाप सीधा आगे बढ़ गया। और रास्ते में मुझे यहाँ पर एक डेजर्ट टेम्पल दिखाई दिया, लेकिन डेजर्ट टेम्पल में जाने से पहले हमारा रास्ता इस रुइंड पोर्टल ने रोक लिया, जो कि इतना ठीक ठाक था कि मैं इसको कंप्लीट करके नेदर में तो जा ही सकता था। चेस्ट में तो कूड़ा ही मिला था। और अब चलते हैं सीधा मेन सामान लूट के लाते हैं, जहाँ तो एकदम ओपी वाला सामान मिलता है।
अच्छा।
आ, शायद नहीं भी मिलता। तो इस वाले डेजर्ट टेम्पल से हमें एकदम मस्त वाला सामान मिल गया था। खैर छोड़ो, चलो चलो ओवरवर्ल्ड का तो यहाँ पे सारा काम हो गया। फटाफट से हमारा रुइंड पोर्टल तो है ही, इसमें से मुझे एक क्राइनो ऑब्सिडियन बस हटाना है, इसको जल्दी से तोड़ते हैं, इसको कंप्लीट करके फिर सीधे नेदर में चलते हैं। और मुझे ऐसा क्यों लग रहा है पीछे से मुझे कोई धप्पा करने वाला है भाई, बस ये टूट जाए, मुझे आवाज़ आ रही है पीछे से, बस बस देखा टूटा भी नहीं और इसने पहले आ गया। मैं कह रहा था कोई मुझे धप्पा करने वाला है। अरे जाना यार तू भी मार। सैंड ड्रॉप की उसने और आयरन भी, क्या बात है भाई, ये तो माइन वाइन करके ला रहे हैं मेरे लिए। पर यार यहाँ पे टाइम वेस्ट करना बिल्कुल ठीक नहीं है। देख रहे हो भाई स्वाड ले लेके आ रहे हैं मेरे को मारने के लिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा डैमेज देंगे यार, मुझे पूरा यकीन है। इससे संभल के लड़ना पड़ेगा, जो कि ठीक ठाक सा। ओ ये अच्छा ये है माइनर, अच्छा जिसके हाथ में पिकैक्स है, इसने मेरे सामने सैंड माइन की। ये भाई ये अलग सीन है यार इनका। एक थूक फेंकने वाला मिल गया, एक ये माइन करे जा रहा है। भाई तू क्या काम कर, अरे ये रहा ना थूक फेंकने वाला, भाई दूर है मेरे से। अरे ये स्लाइम बॉल दे रहा है, अच्छा ये स्लाइम बॉल फेंक के मारा था क्या, पता नहीं क्या फेंक के मारा था, जो भी है छोड़ो। चलो अपना जल्दी से क्राइंग ऑब्सिडियन तोड़ के नेदर पोर्टल को कंप्लीट करते हैं, फिर सीधा चलेंगे नेदर में। क्राइंग ऑब्सिडियन क्या तोड़ा भाई, पीछे देखो टाइमिंग देख रहे हो, जैसे ही टूटा वैसे ही पीछे भाई डैमेज भाई दूर रहा भाई यार। मैं अब देखो भाई चारों तरफ से घेर लिया मेरे को, अब मेरे को यार सो जाना चाहिए था, मैं कहाँ यार क्राइंग ऑब्सिडियन तोड़ने के चक्कर में रह गया। अब ये आते जाएंगे, इनको मार पाना सही में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है भाई। मेरे हार्ट्स भाई बहुत हेल्थ जा रही है यार, मेरे पास खाने के लिए भी तो ये ब्रेड है भाई, पूरे ज़ॉम्बी की बाढ़ आ गई यार। मुझे दूर दूर जाके ऊपर जाके एक बार सोना पड़ेगा, बाकी काम सुबह करेंगे भाई। चलो फाइनली मैं यहाँ पे सेव तो हो गया। ये देखो भाई स्टीव को मार के पता नहीं खा गया कि क्या कर लिया इसने। छोड़ो अपना जल्दी से फटाफट सो जाते हैं। अब आओ तुम, थूक फेंकने वाला मैंने पहले ही मार दिया था ना, अब आओ कैसे तुम पिटोगे मेरे से, चैन नहीं है भाई, इतना रात से परेशान कर रखा है। ओ भाई ये थूक फेंकने वाला फिर आ गया। ओ भाई सही भाई भाई यार ज़्यादा हल्के में ले जाता हूँ मैं बीच बीच में कभी इनको। तो उसके बाद मैंने अपने नेदर पोर्टल को कंप्लीट किया, लेकिन इसको एक्टिवेट करने के लिए मेरे पास ना आयरन था ना ग्रेवल थी, अब दोनों का जुगाड़ करना पड़ेगा। और आयरन के देवता तो तुम्हें पता ही है कहाँ मिलते हैं। कितना आयरन दिया है भाई, पांच, क्या बात है। और बगल में ही मुझे यहाँ पे ग्रेवल भी मिल चुकी थी, जिससे मैंने थोड़ी बहुत यहाँ पे फ्लिंट जमा की। और यहाँ पे मेरे पास तीन फ्लिंट आ चुकी थी, तो मैंने सोचा क्यों ना एक फ्लेचर टेबल भी बना ली जाए, अपने फ्लेचर अंकल से थोड़े बहुत एरोज भी खरीद लेंगे। तो उसके बाद मैंने अपने फार्मर अंकल से काफी सारे वीट बेच के ढेर सारे एमरल्ड्स खरीदे और फटाफट से जाके काफी सारे एरोज भी खरीद लिए। और पोर्टल को एक्टिवेट करके सीधा निकल गया नेदर के लिए, जो कि निकला था मैं। दिखने में तो बेकार सी जगह लग रही है, अब देखते हैं आगे जाके फोर्ट्रेस कब तक मिलती है। और मैं यहाँ पर थोड़ा बहुत लकी था कि मुझे बगल में मुझे यहाँ पर नेदर फोर्ट्रेस मिल चुकी थी, जहाँ से मुझे ढेर सारी नेदर फोर्ट्रेस नेदर फोर्ट्रेस जहाँ से मुझे ढेर सारी ब्लेजर जमा करनी है। पता नहीं मैं अभी फ्लो फ्लो में क्या बोल जाता हूँ। और हमारे स्वागत के लिए यहाँ पर एक चेस्ट भी रखी हुई थी, जिसमें से मुझे कुछ भी नहीं मिला। यही उम्मीद कर सकते हैं और क्या करेंगे।
हाँ देखा, ये उम्मीद करते हैं मिल गया ना तो तो डायमंड, अपनी स्वॉर्ड का जुगाड़ तो हो ही गया। हाँ ब्लेज तू आ, पहले मैं तेरा ही तो वेट कर रहा था, यहाँ पे छुप छुप के यहाँ पे बड़ी देर से परेशान कर रही है। रुक मैं तेरा अभी बताता हूँ तेरे को, रुक। अरे अपनी एरो, अरे क्या बात है भाई, निशाना एकदम परफेक्ट भी लगा और ब्रेक ब्लेज रॉड भी मिल गई और नजर भी लग गई। कुछ नहीं मिला यहाँ से, फिर से मजा आ गया, दो दो डायमंड फिर मिल गए और फिर से नजर लग गई और एक और बार नजर लग गई। इस बार भी कूड़ा मिला है। और फाइनली मुझे यहाँ पे ब्लेज स्पॉनर भी मिल चुका था और अब तो तुम्हें पता ही है क्या होने वाला है। बहुत लड़ाई कर ली यार, अपनी हालत कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो गई आज तो। पर अपने पास शायद सात या आठ रॉड तो जमा हो गई हैं, ब्लेज रॉड आठ हो गई हैं, बहुत है भाई, आठ से ज़्यादा अपने को चाहिए भी नहीं। और मेरे पास हाँ फूड नहीं है मेरे पास, हाँ वो है तो हेबेल है ना। जल्दी से फटाफट थोड़ा बहुत ब्रेड बनाते हैं, फिर सीधा चलेंगे ब्लू वाली बायोम में जाना, जहाँ से हमें ढेर सारी एंडरपर्ल जमा करनी है। और उसके बाद मैंने ब्लू वाली बायोम में जाके ढेर सारी एंडरपर्ल जमा की और सीधा अपने घर वापस आ गया। बाहर तो मैं आ गया, लेकिन ये भी बाहर आ गए, देख रहे हो पानी से बाहर आके मजे ले रहे मेरे से, शर्म नहीं है। चलो इसको तो मैंने निपटा दिया, अब फटाफट से आगे चलते हैं। और सही में ही इन ज़ॉम्बी से लड़ना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि ये तुम्हारे पीछे हाथ धो के नहीं, नहा धो के भी नहीं, पूरी बारात लेके पीछे पड़ जाते हैं। देख रहे हो पूरे झुंड में एक साथ हमला करने आ रहे हैं, जो कि मुझे सोने भी नहीं दे रहे हैं। देख रहे हो भाई यार, कैसे भाई यार, भागना ही पड़ेगा, मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है यार, इनसे भी डर के भागना पड़ेगा। क्या ज़ॉम्बीज, मेरा बेड तो वहीं रह गया, मैं जा रहा हूँ भाई इस गांव में जाके जल्दी से सो जाते हैं। हम हमारे गोलम भैया को उधर लपेट रखा है, मैं सो जाता हूँ यार, मैं सो भी नहीं सकता भाई, दरवाजे तोड़ रहे हैं भाई, अंदर आ जाएंगे भाई, दरवाजे तोड़ रहे हैं तो भाई अंदर आ जाएंगे। मैं निकल लेता हूँ छत तोड़ के, तुम दरवाजे तोड़ते रहो, मैं छत तोड़ के निकल लेता हूँ पहले। अब सोने का सिर्फ एक ही ऑप्शन है अपने पास, चलते हैं हवा में। फाइनली भाई नीचे देखो भाई, इनकी पता नहीं क्या हो रखा है इनका, देख रहे हो। ये सब छोड़ो, जल्दी से आई ऑफ एंडर बनाते हैं और सीधा निकलते हैं, स्ट्रॉन्ग होल्ड ढूंढते हैं पहले फटाफट से। इनका तो पता नहीं यार, ये तो बस पीछे ही आते रहेंगे। मैं जल्दी से यहाँ से फटाफट निकल लेता हूँ। बस बताओ स्ट्रॉन्ग होल्ड की तरह इधर है ना, चलो यहाँ से सीधा निकल लेते हैं, बस मरना नहीं है। ये इफेक्ट्स कहाँ से मिल गए मेरे को? मेरे को मेरी आई ऑफ एंडर दे दो, मैं जा रहा हूँ भाई। भाई ये यार पता नहीं किसने मुझे टच कर दिया, इतने तगड़े यार, ये माइनिंग फटीग गलत दे देते हैं यार, माइनिंग फटीग, हंगर, स्लोनेस, भाई क्या क्या दे देते हो यार मुझे। यहाँ से भागो भाई, और कोई नहीं है, बस भागो
भागो, दौड़ो, भाग, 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 भाग।
और थोड़ा सा आगे चलने के बाद मुझे यहाँ पर एक और विलेज दिखाई दिया था और यहाँ पर मेरा खाना ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका था, तो मैंने सोचा क्यों ना यहाँ से थोड़े बहुत ब्रेड ही चुरा लिए जाएं, I mean हेबल चुरा लिए जाएं, ब्रेड तो मैं ही बना लूंगा। और स्ट्रॉन्ग होल्ड की तलाश में मुझे यहाँ पर एक ज़ॉम्बी स्पॉनर भी मिल गया, जिसके साथ मैंने थोड़ी बहुत पकड़ा पकड़ी खेल ली। वो अलग बात है, मैंने बाद में उसको निपटा दिया। और चेस्ट में से मुझे यहाँ पर एक गोल्डन एप्पल मिल चुका था, वो भी सिंपल वाला। और दूसरी वाली चेस्ट में मुझे यहाँ पर पुराने वाली चेस्ट में जो कमी थी वो यहाँ पे पूरी हो गई। देख रहे हो महंगा वाला सेब मिला है मुझे। और फाइनली मुझे यहाँ पर स्ट्रॉन्ग होल्ड भी मिल चुका था, जहाँ पर मैंने थोड़ी बहुत, ये तो दिमाग ख़राब कर देती हैं।
और उसके बाद मैं पोर्टल को एक्टिवेट करके सीधा निकल गया एंडर ड्रैगन की कुटाई लगाने के लिए। होपफुली वो ज़ॉम्बी ना बनाओ बस, जो कि शायद दिखने में तो लग नहीं रहा था। तो चलो फिर कर देते हैं काम तमाम। और फाइनली हमारा मिशन कंप्लीट भी हो गया। तो उसके बाद मैंने इसकी एक्सपी और अंडा दोनों को चुरा लिया और बेचारा हमारा महंगा वाला गोल्डन एप्पल धरा का धरा ही रह गया, पर कब तक धरा रहेगा। तो बस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। होपफुली आपने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब जरूर से कर देना। मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।